कम्प्यूटर से related सवाल जिस किसी भी एक्जाम में पूछा जाता हो हर एक एक्जाम में ये वीडियो काफी लाबदायक है लेकिन हम बात कर रहे हैं जिसमें की कम्प्यूटर के 20 questions पूछे जाएंगे एक बहुत बड़ा section है जो आपके नाम को merit list में डाल भी सकता है और निकाल भी सकता है तो हम इसे ignore करके नहीं जा सकते हैं जहाँ पर हम 5000 प्लस प्रस्नों को करेंगे जिसमें की 5000 से ज्यादा ही होंगे क्योंकि हर एक question का detail explanation होगा आप उससे अंदाजा लगा सकते हैं कि यहाँ पर 5000 प्लस प्लस प्रस्नों से ज्यादा होंगे उससे कम नहीं आज हमारा दूसरा दिन है कम्प्यूटर के MCQ का चलते हैं स्टार्ट करते हैं और देखते हैं आज हम क्या क्या करने वाले हैं स्वागते दोस्तों आपके अपनी यूटिब चैनल परिच्छा हॉल 247 में अगर आप चैनल पर नहीं हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन को जरूर दबाईएगा और जादा से जादा दोस्तों के बीच परिच्छा हॉल 247 को सेर किजेगा ये आपका सपोर्ट होगा आपके अपने चैनल परिच्छा हॉल 247 के लिए तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को आपके वल ध्यान से वीडियो को सुनिएगा और इसके जो भी यहाँ पर डिसकस किये जाएंगे वो पॉइंट्स को आप नोड भी कर सकते हैं और केवल ध्यान से सुनने के आपको सारे के सारे MCQ याद भी हो जाएंगे तो चलिए लेकिन देखिए यहाँ पर हम लोग डिट पर बात करेंगे कम्प्यूटर के सरचना पर हम बात करेंगे सबसे पहला यहाँ पर दिया गया है कम्प्यूटर के मुख्य भाग कितने होते हैं कम्प्यूटर के अगर बात करें कि मेन कम्पोनेंट्स कम्प्यूटर कितने कम्पोनेंट्स से मिल करके बने होते हैं तो यह आ बड़ा सा box देखते हैं आपके desktop में आप देखे होंगे कि computer के बगल में एक जो बड़ा सा disk container होता है उसको सब कोई बोल देता है कि अरे यह CPU है जी नहीं यह CPU नहीं है बलकि इसके अंदर CPU होता है यह होता है एक जो container है यह जो box है इसको system unit करते हैं इसके अंदर सब कुछ होता है और laptop में तो एक छोटे से part में इसको डाल दिया जाता है तो यह अलग बात है तो एक दूसरा हो गया एक monitor दूसरा है CPU तीसरा है आपका keyboard आप keyboard से ही क्या करेंगे computer के अंदर जो भी input देंगे जो भी instructions देंगे वो computer के जो आप बाहर से अंदर देंगे वो कैसे देंगे keyboard से तो एक हो गया monitor दूसरा हो गया CPU तीसरा हो गया keyboard और एक keyboard के बगल में जो होता है वो क्या है mouse तो mouse भी इसका अभी नहिस्सा है ठीक है चौत पाचवा है speaker ठीक है computer के एगर छटे भाग पाचवे भाग की बात करें तो speaker है जिससे कि हम कोई audio यहां से सुनते हैं sound को यहां से कर और छटा है आपका printer क्या आप computer के अंदर soft copy को जैसे कि आप यहां पर देख रहे है structure of computer का यह soft copy है आप इसको अगर निकालना चाहते है इसका hard copy निकालना चाहते है तो आप क्या करेंगे computer में computer में लगे port से इसको क्या करेंगे USB से लगाएंगे और printer को connect करेंगे और उसके प्रिंटर से आप print कर लेंगे आप उसको बाहर निकाल लेंगे ठीक है hardware है printer क्या है एक hardware है ठीक है आगे देखते हैं तो 6 पार्ट कौन-कौन से होगे एक तो monitor, CPU, keyboard, mouse, speaker और printer आगे देखिए कि निम्न लिखित में से कौन सा computer का अभिन हिस्सा नहीं आचा computer का ऐसा हिस्सा जो CPU है जो यूज कर रहे हैं अभी हम लोग क्या बिना CPU के computer कोई काम का है तो नहीं तो ये अभिन हिस्सा है दूसरा क्या है mouse भी चाहिए ही चाहिए monitor भी computer को चाहिए ही चाहिए लेकिन UPS जो की पहले आप लोग देखते होंगे desktop के बगल में एक छोटा सा जो की ये क्या होता है uninterrupted power supply इसका full form क्या होता है UPS का uninterrupted power supply जो की power देता है जैसे अगर light white कट गया तो ये क्या करता है computer को power कट नहीं होनी देता है अचानक से तो आप आसानी से उसको safely क्या कर सकते है तो ये एक तरह से क्या है optional है ठीक है optional है ये रहे या ना रहे इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है तो ये UPS जो है computer का भी हिसा नहीं है आगे देखें UPS का काता है full form क्या है पूछ लिया जाता है तो UPS का full form है uninterrupted power supply uninterrupted power supply अच्छा hardware device और क्या बलते हैं कि कि जो software होते हैं hardware होते हैं तो ये सब इसके बारे में हम लोगों ने बहुत अच्छे से class किया हुआ है आपको उसक जा है तो आप लोग इसके बारे में पढ़ सकते हैं वहां से तो UPS का full form है वो क्या है uninterrupted power supply UPS एक प्रकार का hardware device है जो कि क्या करता है power supply बनाए रखता है ठीक है अगर light white cut जाए तो power supply बनाए रखता है और safely जो है set down आप उसे कर सकते हैं अपने system को कौन सा computer का भाग नहीं है input unit जो की computer के अंदरोनी दुनिया से computer को बाहरी दुनिया से computer के अदर वाले दुनिया से जिसको हम जोड़ते हैं किसके थुरू? तो input unit के थुरू, चीक है, हम input कुछ डालते हैं, keyboard वगएरा के थुरू, तो क्या है, input, तो ये input unit है, तो computer का ये भाग है input unit, output unit, जैसे हम output unit क्या हो सकता है, आपका जो monitor है, printer, ये सब क्या है, output unit है, speaker क्या है, output unit है, हम अपने mouse से computer के अंदर, computer के अंदर अपने चीज़ों को अपने से हिर्ण है, तो ये क्या हो गया? output unit, और memory unit भी computer का unit है, क्योंकि जब तक computer में, secondary storage, memory unit, primary memory जो होता है, ये सब क्या है, तो memory unit भी computer का ही भाग है, तो input unit, output unit, memory unit, ये सारे के सारे computer के भाग है, basic unit का ही, हमने computer नहीं सुना है तो ये computer unit का भाग नहीं है अब आगे देख लेते हैं कि बताइए यहाँ पर लिखा हुआ है कि कौन CPU का भाग नहीं है देखे हमने बात किया था CPU यानि कि Central Processing Unit CPU यानि कि Central Processing Unit और CPU जो है कितने तीन चीजों से बिलकर के बना होता है इसके अंदर जो होता है एक होता है control unit एक होता है आपका arithmetic logic unit और एक होता है register जिसको RAM वगरा भी यहाँ पर हम लोग जाते हैं तो देखे control unit, arithmetic logic unit और आपका register तो ये तीनों क्या करता है आपस में अलग arithmetic logic unit जो है क्या करता है arithmetic और logical operations को करता है ठीक है arithmetic और logical operations arithmetic operation क्या है जो घटा और गुना भाग logical क्या है कौन बड़ा कौन छोटा कौन बराबर ये सब जो operations है तुलना करने का काम ये कौन करता है आपका arithmetic logic unit करता है control unit जो CPU और जो आपका input output unit है ठीक है इसके बीच input output unit के बीच जो Output Unit Monitor, तो ये सब के बीच जो एक process को क्या करता है, ये analysis करता है और उसको control करके रखता है, ठीक है, उसको control करके रखता है, उस पर नजर रखता है, तो ये control unit का काम होता है, तो कूल मिला कर ये कहें, कि central processing unit process करवाता है, ठीक है, आप अगर input से, आप input से, जब कोई जैसे कि हम keyboard स कुछ input अंदर देते हैं, किसको computer के देते हैं, जैसे ही computer को input देते हैं, तो ये क्या होता है, CPU से होकर के पास करता है, CPU इस instructions को process करता है, process करवाने के बाद ये computer के memory के पास जाता है, primary memory के पास, उससे पूछता है, क्या आपके पास ऐसा कुछ है, वो memory क्या करता है, बताता है, फिर से इसको कि हाँ है फिर जाकर के यह computer को process वो instruction को process करवाता है उस system के अंदर और वो output हमें दे देता है तो यह पूरा का पूरा एक process होता है बहुत कम time में जो कि हम पता भी नहीं चलता है जैसे कि हमने यहाँ पर यह लिखा तो यह लिखने के साथ ही यह कहा गया होगा CPU के पास गया होगा CPU के control unit के पास गया होगा वहाँ पर यह process किया होगा computer के memory unit में जाकर के पूछा होगा कि क्या आपके पास ऐसा कुछ instructions है लिखवाने का जो कि हम यहाँ पर जो master सहाब लिख रहे हैं और students देख रहे हैं क्या आपके पास ऐसा कोई software instructions program है जो कि यह सा काम कर सकते हैं तो memory क्या करता है कि हाँ है फिर जाकर के control unit output में उसे दिखवा देता है process करके तो यह पूरा का पूरा एक process है जो की CPU करवा के देता है तो क्या हो जाता है इसके अंदर control unit है arithmetic logic unit है ठीक है registers है तो यह सब जो है आपका CPU के भाग है ठीक है लेकिन यह जो primary storage है यह CPU का भाग अच्छा primary memory, secondary memory इन सब के बारे में हम लोग बात करेंगे आगे और वीडियो में बहुत अच्छे से बात किया हुआ है जो primary memory इसके अंदर RAM होता है रोम होता है RAM क्या होता है इसके बारे में भी हमने बात किया है RAM यानि कि RAM एक तरह से एक बहुत सीधा साधा भूलक कर बच् तो वो क्या होता है non volatile memory मतलब वो उड़ जाता है उसके अंदर से सब कुछ भूलने वाला होता है लेकिन ROM जो होता है उसके रोम रोम में बस जाता है एक बार उसको कुछ आप बता दिजेगा एक बार उसके अंदर कान में कुछ फूक देजेगा तो वो भूलता नहीं वो य हिलता नहीं एक बार जब इसके अंदर आप कुछ डाल दिजेगा तो यह उसके अंदर फीड हो जाता है उसके अंदर रह जाता है कभी भी यह इसको इरेज वहां से नहीं होता है तो यह बात है तो दो परकार कि इसको detail में हमने cover किया हुआ है आप उसे जरूर देखेगा ठ system unit जो container के अंदर रहता है तो system unit का भाग आपका क्या है CPU है central processing unit अच्छा CPU क्या है CPU एक processing device है CPU क्या है एक processing device है देखे input और output unit के बीच input और output unit के बीच जो एक bridge का काम करता है वो आपका CPU है इन्पूट से आपने instruction दिया CPU के पास गया control unit जो इसको control करता है input output के process को control करता है CPU के अंदर वो process होता है यह जाकर के memory से जाके पूछता है कि जो instructions आया है बोला जैसे कि 2 plus 2 करना है तो जो processor है जो central processing unit है यह पूछता है system से कि क्या आपके अंदर plus करने का कोई instructions है add करने का कोई instruction है तो इसका memory इसके अंदर से बोलता है कि हा मेरे अंदर है तो यह क्या करता है अच्छा है तो एक काम करते हैं इसको जो हमको input मिला है उसको process करवा के output करवा देते हैं output दिखा देते हैं तो यह काम जो है CPU का होता है मतलब processing device है central processing unit ठीक है अब देखे computer किसके बिना काम नहीं कर सकता computer scanner के बिना काम कर सकता है तो जी हां computer में screen नहीं होगा तो चलेगा लेकिन internet के बिना काम करेगा अरे जी हां internet नहीं होगा तो भी तो हम record कर सकते हैं भले upload करने के लिए हमें internet क्या वसकता है तो computer काम करेगा बिना internet के हम इस पर movie देख सकते हैं जो पहले से इसके hard disk में इसके secondary storage में जो कुछ movie या फिर primary storage में भी अगर कुछ movie इसके stored है पहले से तो हम क्या कर सकते हैं? हम इससे movies वगरा देख सकते हैं, computer को चला सकते हैं तो इसका सीधा सा मतलब है कि internet के बिना computer का काम किया जा सकता है mouse के बिना भी computer चल सकता है, लेकिन CPU अगर नहीं होगा तो ये process ही नहीं करवाएगा जो भी आप input देंगे, जो भी आप इसको data देंगे, input के रूप में instructions देंगे तो ये इस instructions को process नहीं करवाएगा और आपको output नहीं मिलेगा तो बिना CPU के computer किसी काम का नहीं है, यानि कि आपका अगर माथा बेकार हो जाए, आपका दिमाग अगर बेकार हो जाए तो आपका पूरा body आपके पास है, ठीक है, आपका पूरा body आपके पास है, लेकिन आपका माथा अगर काम नहीं कर रहा है तो फिर आप बेकार हैं, तो आप क्या हैं, बेकार पड़े रहाते हैं, अपने घर के लिए, अपने परिवार के लिए, आपका घर वाला भी आपको क्या करता है, मतलब value नहीं देता है, तो क्या होता है, दिमाग वाले का value होता है, तो जिस computer के पास अपना दिमाग होगा, CPU क् प्रोसेस करवाता है, एक तरह से क्या है, computer का दिमाग है, computer का brain है, क्या करना है, क्या नहीं करना है, यहीं decision लेता है, CPU, ठीक है, अगर उसको input-output में instruction है या नहीं, तो पूछता है, कुछ arithmetic logic unit, उसके पास LU है, LU जो है, arithmetic and logic unit है, एक तरह का, तो वो क्या करता है, उसका काम होत है, कि किसी भी परकार का, जो mathematical operations होते हैं, जो घटा अगुना भाग, वो करवा करके देता है, logical operations, comparison operation, यह सब कुछ करवा के देता है, LU, register क्या करता है, एक परकार का cash memory आपने सुना होगा, cash memory, बहुत मतलब, एक छोटा memory होता है, जल्दी-जल्दी जो है, हम लोग access करवा पा पूरा काम है, तो आपके पास अगर CPU नहीं है, आपके दिमाग नहीं है, तो कोई काम का नहीं है, तो कौन सा पार्ट कम्प्यूटर का दिमाग है, बताए कौन सा पार्ट कम्प्यूटर का brain कहलाता है, तो यह कहलाता है, आपका CPU, क्या कहलाता है, CPU कम्प्यूटर का दिमाग क्या है अच्छा computer के central processing unit यानि कि CPU का function क्या है तो CPU का function है क्या यह invoice बनाता है क्या यह कोई receipt वगएरा बनाकर के देता है नहीं क्या यह गनना यानि कि calculation और process करता है तो जी हाँ यह calculations, process यह सब करता है central processing unit ठीक है तो यह हो जाएगा data delete नहीं करता है data को corrupt करता है ये सब कुछ नहीं है तो क्या हो जाएगा ये गनना तथा processing करता है process क्या करता है ये सब हम लोग ने देख लिया है अब आगे देखे कि यहाँ पर दिया गया है कि register register जैसा कि एक परकार का memory है एक अग्दम short memory है बहुत छोटा बहुत कम capacity का एक memory है जहां कि जो कि हमने देखा था CPU के अंदर एक होता है control unit दूसरा है logical unit arithmetic logical unit और एक होता है registers होते है इसमें ठीक है अब ये क्या करता है यहाँ से instruction गया instruction आने के बाद CPU जो central processing unit है किसके पास जाता है system के memory के पास जाता है primary memory के पास primary memory में memory address होता है ठीक है bus बार ये सब सब कुछ के बारे में हमने पढ़ा है ये जिस bus के थूरू जाता है उसको memory address वो सब लेता है फिर यहाँ से ये उठ करके आता है इसके पास तो एक-एक करके उठ के आएगा तो ये देखिए इसके पास कोई आदमी तो होना चाहिए कि इसको समेट करके line से जाने करे तुम आओ फिर तुम आओ फिर तुम आओ तुम फिर आओ अगर एक बाईगे यहाँ पर आ जाएगा तो क्या होगा यहाँ पर भीड बढ़ जाएगा तो ये जो register का काम करता है कि यह जो यहाँ से instruction आएगा जो भी यहाँ से पूछ के आएगा तो क्या होगा यह उसको थोड़ा दिर के hold करने का काम करता है कि इसको register एक ऐसा छोटा सा मेमोरी है जो इसको क्या करता है मतलब hang नहीं होनी देता है थोड़े दिर के लिए इसको hold करता है और hold करके यह उसको आगे भेजता है फिर जैसे ही दूसरा आता है तो पहले वाला यहाँ register इरेज हो जाता है इसका जो भी डेटा था वो इरेज हो जाता है और यह दूसरा वाला करके काम करता है फिर उसको hold करता है फिर आगे भेजता है तब जाकर कि आप उसमें नया data लिख सकते हैं क्योंकि बहुत चोटी memory होती है और ये काम सेवल cash memory का जो काम होता है हमने आपको cash memory बहुत detail में समझाया है बहुत अच्छे से समझाया है कि cash memory क्या होता है तो cash memory का type का ये काम होता है लेकिन cash memory से fast होता है रजिस्टर cash memory से भी fast होता है तो cash memory fast होता है उसके बाद register उससे भी fast होता है तो ये याद रखेगा ठीक है आगे देख लेते हैं कि CPU का जो execution होता है वो किसमें मापा जाता है Central Processing Unit किसी भी work को किसी भी process को execute करवाता है तो कितना तीजी से execute करवाता है उसका frequency क्या है इसको major किसमें किया जाता है तो याद रखेगा वो किया जाता है megahertz में किसमें किया जाता है megahertz में CPU के execution time को मेगाhertz में CPU के execution capacity को हम megahertz में क्या करते हैं major करते हैं यहाँ पर आप चाहे Hindi medium से हो या फिर English medium से हो आपको सब कुछ समझ में आएगा ठीक है और जो detail class है उसको हमने करवा दिया है और कुछ chapters बचे हैं उसको भी करवा दिया जाएगा ये जैसे जैसे chapters घटना चक्र में दिये गए हैं तो जहां तक हमने करवाया है वहां तक पहले पहुचते हैं और उसके बाद chapter करवाएंगे और उसके related MCQ करवा देंगे तो जो चीज आपको बहुत बड़े बड़े institute में 2000-4000 का computer करवाया जा रहा है वो यहां पर free में करवाया जा रहा है बहुत अच्छे से करवाया जा रहा है तो आपको क्या करना है सपोर्ट करना है बस क्या करना है केवल सपोर्ट करना है और ज् schedule algorithm क्या होता है schedule algorithm CPU का schedule algorithm होता है algorithm को ही कलनविधी कहा जाता है क्या algorithm देखे आपका काम करने का आपके अंदर आप क्या काम करेंगे क्या नहीं करेंगे तो आपको क्या करता है कोई आदमी आपको बता दिया देखो तुम यह करना यहां से जाना वहां जाने के बाद आपको ऐसा लेना है, वहाँ से जाकर के आपको इस ट्रेन पर बैठना है, इस गाड़ी पर बैठना है, वहाँ से आना है, आपको मिलेगा, स्याम संदर जी, वहाँ से आपको क्या करेगा, और कुछ पैसे देंगे, और वो आकर के हमको दे देना है, तो उसको क्या क्या आपने एक अल अल्गॉरिधम होता है, तो उसे CPU को multi-level schedule एल्गॉरिधम कहा जाता है, क्या होता है multi-level schedule algorithm, या फिर बहु अस्तरिया, अनुसुची कलन भिदी, उसको hindi में कहते हैं, मतलब आपको schedule करके दिया गया, यह यह आपको करना है, तो देखे CPU के पास जो schedule algorithm होता है वो कौन-कौन सा होता है, चलिए इसको आपको अच्छे से बता देते हैं, जिससे कि आपको समझ में आ जाएगा, मतलब यह नहीं कि detail में यहाँ पर करवाएंगे, लेकिन हाँ, जितना स instructions मिलता है, इसको instruction मिलता है, उसको input मिलता है, उसको वो process करवाता है, कैसे process करवाएगा, यह आगे memory से पूछता है, computer के memory से पूछता है, memory बताता है, जी हाँ हमारे पास ऐसा है, तो फिर जाकर कि यह उसे execute करवा देता है, और फिर output में वो चीज हमें दे देता है, output मिल जात हमें input CPU process किया, फिर memory से पूचा, फिर अगर उसके पास वैसा कुछ होगा, तो output हमें मिल जाता है, तो भई CPU को एक scheduling किया गया होगा ना, कि बताइए इसके पास अगर बहुत ज़्यादा काम आ जाए, इसके पास बहुत ज़्यादा task आ जाए, तो किसको कब, किसको कैसे कैसे इ highest priority पर कौन सा काम है, दूसरा होता है, medium priority पर कौन सा काम है, और सबसे lowest priority पर कौन सा काम है, तो देखे, सबसे lowest priority पर जो काम होगा, तो इसमें क्या होगा, कि जो सबसे पहले आएगा, जो सबसे पहले, तो इसको क्या करता है, ये बाट देता है, उस तरह के schedule, उस तरह के label में ठीक है उस तरह के label में उस instructions को उस task को काम को बाट देता है highest priority में, medium priority में और lowest priority में और फिर जाकर के वहां से देखें lowest priority में क्या होगा कि एक method है जिसका नाम है first come first serve क्या होता है first come FC और FCFS, first come first serve यानि कि जो पहले आएगा उसी का हम लोग काम करेंगे, यहां कोई priority में ही चलेगा, मतलब जो पहले आएगा, जैसे देखें अगर आप VIP नहीं है, तो आप कहीं पर जाएंगे तो आपको line लगना होगा, आप सबसे पहले line में जाएंगे, तो आपका सबसे पहले काम होगा, ज medium priority में क्या होता है, shortest job first, shortest job first, मतलब medium priority, जिसको medium priority हम लोग का सकते हैं, तो medium priority में क्या होगा, कि बीच-बीच का priority है, जिसको प्राधानता देना है, लेकिन बीच-बीच में जो priority होगा, तो सबसे छोटा काम होगा, उसको पहले कर देंगे, जो सबसे छोटा काम होगा, जो सब SIDULING ORGARITHM यानि कि SORTEST JOB PERST जो काम सबसे हीजी होगा जो काम सबसे चुटा होगा उसको कर देंगे और जो हाएस्ट PRIORITY पर होता है उसको कहा जाता है Round Robin SIDULING RR या उतना आपको नहीं पुछा जाएगा तो यह है Round Robin SIDULING मतलब उसको तो करना ही करना है highest priority को तो सब काम को छोड़ करके आपको highest priority वाला काम को करना होगा तो ये है आपका multi-level schedule और गरिदम जो कि CPU perform करता है और सबसे सरलतम यही है multi-level वाला बहु अस्तरिया अनुसूची कलनविदी इसको कहा जाता है चलिए आगे देख लेता है कम्प्यूटरों में Central Processing Unit के अंदर क्या आते हैं तो कम्प्यूटर में Central Processing Unit यानि के CPU में पहला store दूसरा arithmetic logic unit और control unit तो store होता है register में store होता है hold करता है थोड़े दिर के लिए फिर आगे भेजता है जो भी instructions एक-एक करके आता है उसको hold करता है फिर आगे भेजता है control अर्थमेटिक logic unit के बाद control unit के बाद फिर input output के बीच वो क्या करता है एक relation बनाता है control unit तो क्या हो गया store हो गया arithmetic logic unit हो गया और control unit हो ठीक यदि आप अपने PC की कार्य छमता का वेहतर करना चाहते है यदि आप अपने PC का upgrade करना चाहते हैं तो आपको क्या upgrade करना होगा तो आपको अपना micro processor आपको अपना CPU upgrade करना होगा ठीक है सिधा सा बात है CPU central processing unit क्योंकि central processing unit ही जितना अच्छा होगा जितना upgraded version का होगा वो क्या करेगा क्योंकि वो megahertz में काम करता है जितना अच्छा megahertz वाला जितना जादा capacity वाला होगा उतना आपका क्या होगा काम fast होगा ठीक है उतना आपका performance अच्छा होगा तो CPU को upgrade करना होगा computer सब्दावली में USB का full form क्या है देखे USB यानि कि universal serial bus universal serial bus जो USB port होते हैं इसके बारे में भी हमने चर्चा किया हुआ है अपनी classes में USB port के थुरू आप जो external devices होते हैं external devices जो भी जैसे pen drive है आपका जो charger है charging point है हमने pen tablet को क्या किया है इससे connect कर रखा है तो गो क्या होता USB port के जरिए जो यहां से devices external devices को peripheral devices को हम connect करते हैं computer से तो USB का क्या helpful form universal serial bus अचा किसी computer में जोडने तुलना करने और मिलाने का कारी कहा होता है हमने अभी बोला था कि किसी computer में arithmetic operations चाहे वो किसी भी जोडना घटाना गुना करना भाग करना तो और उसको comparison करना यानि कि कौन छोटा कौन बराबर है तो यह सब काम कहां होता है तो यह आपका काम जो होता है CPU chip के LU में होता है arithmetic logic unit में होता है ठीक है आगे देख लेते हैं CPU को कितने भाग में बाटा जाता है तो CPU को बाटा जाता है तीन भागो में ठीक है CPU को तीन भागों में बाटा जाता है एक तो arithmetic logic unit एक होता है control unit और एक होता है आपका CPU के अंदर ही ये कहां जाएगा भई main memory से primary memory main memory कौन सा memory होता है computer का primary memory होता है हम जो external memory यूज करते हैं hard disk है, pain drive है, compact disk है आपका DVD है ठीक है जो पहले magnetic tape चलता था जिसके बारे में हमने अच्छे से बात किया हुआ है कि कौन सा external device है external storage device है कौन सा secondary storage device है तो इसके बारे में हमने बात किया हुआ है कौन सा primary memory है ये सब हमने बात किया हुआ है तो system का, computer system का main memory है उसे primary memory कहते हैं CPU किस से connect करता है CPU जो है किस से बात करता है तो CPU बात करता है किस से primary memory से ठीक है direct primary memory से बात करता है CPU यह नहीं कि CPU secondary memory से बात नहीं करता है यहीं से इसका आना जाना होता है तो चलिए आगे देख लेगे यह सब चीज को ठीक है तो देखे यहाँ पर क्या हो जाएगा arithmetic logic unit, control unit और एक register होता है memory की तरह तो CPU को तीन भागों में बाता जाता है CPU का पूरा नाम क्या है Central Processing Unit CPU का पूरा नाम क्या है Central Processing Unit ठीक है आगे देख लेते हैं अब देखे निमलिकित में से कौन सा output device नहीं है output device कौन सा नहीं है तो monitor output device है जी हाँ monitor के थुरू हम क्या करते हैं कोई भी internal computer के अंदर के चीज़ को computer के अंदर के चीज़ को हम बाहर देखते हैं तो output device है computer के अंदर computer के अंदर जिस भी method से जिस भी device के थुरू computer के अंदर हम चीज़ों को डालेंगे तो वो input device होता है ठीक है तो monitor क्या है? हम उसे बाहर देखते हैं, हम अभी देख रहे हैं, आप भी देख रहे हैं अपने mobile में, तो ये क्या है? monitor, तो monitor output device है, जी हाँ, printer के थुरू, हम computer के अंदर के चीजों को बाहर निकाल लेते हैं, hardcopy में, तो ये output device है, plotter की भी एक क्या है? output device ही है, लेकिन touch screen, input device है क्योंकि touch के थुरू, हम computer के अंदर input instructions डालते हैं, तो ये input device है, computer का monitor क्या होता है, तो computer का monitor एक output device होता है, देखें, यहां लिखा गया है, कि बताईए कौन सा सही है, graphical user interface, अच्छा, इसके बारे में हमने बात नहीं किया हुए, क्या computer में, operating system, जब हम आपको पढ़ा रहे थे software में, तो उसमें बताया था कि graphical user interface, character user interface, जिसमें MS-DOS वगेरा के बारे में बात किये थी, graphical user interface में, जो आजकल देख रहे हैं, आप नए-ने technology, जो आपका mobile आ रहा है, जो operating system, जिसमें Android operating system है, चाहे Windows, जो कोई भी operating system है, तो उसमें क्या होता है, graphical user interface, एक तरह से user interface है, user friendly है, एक interface होता है, जो कि आपको user को, मतलब हमारे जैसे उप्योग करता को computer के साथ connect करता है, easily, जैसे कि हम कोई छोटे से छोटे बच्चे भी, आज mobile use कर ले रहे हैं, उसके पास, सामने क्या होता है, multimedia वाला gallery होता है, वो gallery को touch कर लेता है, जैसे उसको दिखता है, अरे ये phone वाला है, उसे दिखता है, अरे वाटसेप है, वाटसेप को touch करके, वाटसेप messaging कर लेता है, तो ये graphical user interface वाला जमाना है, अगला देखे, visual display unit, video का unit, full form क्या होता है, visual display unit, लेकिन ALU का arithmetic logic unit होता है, लेकिन यहा लिखा गया है, और all logical unit, तो ये गलत है, बाद बाकि ये दोनों सही है, चलि स्वपंत्र platform है, एक independent platform है, जिसके थुरू हम external devices को, peripheral devices को computer से connect करते हैं, तो ये एक स्वपंत्र platform है, याद रखेगा, independent platform है, अच्छा, electronic component, electronic component वाले 3 plate, या फिर board को हम क्या कहते हैं, एक board आपने देखा होगा, क्या देखा होगा, एक board आपने देखा होगा, तो उसमें छोटे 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 electronic components लगे होते हैं, छोटे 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 जैसे की capacitor लगा होता है, microprocessor लगा होता है, जो आप देखा होगा आपने, तो ये क्या है, इसको कहते हैं, circuit board कहते हैं, देखें, अब आगे देख लेते हैं, computer का मुख्य system board क्या कहलाता है, तो computer का मुख काड़ हो चाहे आपका विडियो काड़ हो चाहे डिस्प्ले काड़ हो कोई प्राइमरी मेमोरी हो रैम हो रोम हो हर एक चीज या फिर जो पोर्ट होते हैं जिसके थुरू हम लोग कम्प्यूटर को कनेक्ट करते हैं external devices से सारे के सारे components जो हैं वो आपके कम्प्यूटर के motherboard पे होते हैं micro processor भी आजकल जो कम्प्यूटर के motherboard पे होता है जिससे CPU कहा जाते हैं तो ये क्या है motherboard कालाता है एक board होता है जिसके उपर कम्प्यूटर के सारे components लगे होते हैं तो ये क्या हो गया motherboard कालाता है देखें computer के सबी hardware की जाच कौन करता है BIOS कौन करता अचा इसके बारे में computer software के अंदर आपको मैंने बताया था कि BIOS क्या होता है BIOS क्या होता है जिसे basic input output system करते हैं यह computer को जब आप start करते हैं तो start करने के बाद सबसे पहला software यूज हो आता है वो आपका BIOS यानि कि BIOS basic input output system और यह आपके computer को start करने में मदद करता है अगर आपका BIOS सही नहीं है तो computer आपका start नहीं होगा BIOS computer के start होते ही यह सारा कुछ चेक करता है क्योंकि BIOS जो है अपने computer के सारे hardware को पहचानता है कौन सा hardware सही काम कर रहा है या नहीं कौन सा hardware प्रॉपर तरीके सही work कर रहा है जिसका जो काम है सब सही है all okay है उसके बाद BIOS क्या करता है computer को command देता है और on होता है सब कुछ तो यह जो computer जैसे ही start होता है तो जो Windows वाला screen आने से पहले जो software start होता है वो है BIOS BIOS और यह computer को start होने से पहले सारे hardware उसके अंदर के सारे hardware की जाच यह कर लेता है कि जो circuit board, motherboard एक ऐसा circuit board जिसमें CPU यानि की central processing unit भी होता है micro processor जिसे करते हैं और अन्य cheap अलग-अलग जो चितने भी cheap होते हैं वो सारे के सारे आपके motherboard पर लगे होते हैं peripheral device को connect करने के लिए ports भी इसी में लगे होते हैं computer के संदर में अगर बात करें तो कौन एक peripheral device नहीं है ठीक है तो अब देखें keyboard क्या है, peripheral device है computer को हम बाहरी hardware device के साथ जो जोडते है peripheral का मतलब क्या होता है output तो बाहर के device को अगर computer के थूँ जोडते है external device को तो यह सब क्या है, peripheral device है, जैसे keyboard peripheral device है mouse बाहर से जोडते है peripheral device है, ठीक है monitor एक तरभा से क्या है, peripheral device है वहीं पर printer क्या है, एक peripheral device है लेकि Motherboard Motherboard क्या है, जिसके अंदर computer के अंदर होता है और यह computer के सारे main components होते है, electronic components सारे के सारे motherboard के होते है, तो motherboard peripheral device नहीं है चलिए आगे देखते हैं, मदर बोर्ड में क्या रहता है, जो मदर बोर्ड पर CPU को दुसरे पूर्जों से जोड़ता है, तो मदर बोर्ड में एक सिस्टम बस होता है, मदर बोर्ड के उपर जो आप देखते हैं, जितने भी कॉंपोनेंट्स होते हैं, इधर आपका क्या होता ह आपका system bus कहा जाते है क्या कहा जाते है system bus अलग-अलग system bus का अलग-अलग नाम होता है address bus होता है ठीक है सब एक system bus के थुरू CPU से memory से जुला होता है तो किसके थुरू जुला होता है system bus के जैसे ही हम कुछ input देते हैं तो CPU के पास जाता है कि क्या आपके अंदर ऐसा ऐसा instruction को काम करने के लिए execute करने के लिए instructions दिया गया है memory कहता है जी हाँ दिया गया है तो वो क्या करता है अपने ये जो system CPU एक particular address पर उसको पता रहता है कि ये कहा होगा तो main memory address पर जाकर कि पूछता है उससे वो बताता है और उसको फिड उस पर चड़ा देता है और फिर information को ये लेकर आता है CPU के पास और CPU को दे देता है हाँ है हमारे पास फिर CPU जाता है और output दे देता है हम लोकों तो इस तरह से काम होता है तो system bus के तुरू ये सारे के सारे components जुड़े होते हैं अच्छा मदर बोड को निम्न में से और नामों से जाना जाता है क्या तो देखे मदर बोड को main system board भी कहा जाता है system board भी कहा जाता है तो motherboard को main board कहिए system board कहिए सब कुछ कहा जाता है ठीक है अब आगे देख लेते हैं कि जो external device को cable की सहायता से किस में जोडा जाता है तो external device, जो भी external device है चाहे आपका pen drive हो, चाहे आपका charger जो हो, चाहे आपका mouse जो USB वाला mouse होता है या फिर आपका कोई भी external device है जो उसको अगर आप किस के थुरू, किस के थुरू तो computer में ports के थुरू हम connect करते हैं उसके लिए ports होता है और उसको हम लोग connect करते हैं ठीक है computer के capacity को या फिर उसके compatibility को बढ़ाने के लिए क्या उप्योग किया जाता है computer का capacity या compatibility क्या होता है अगर uncomfortable है अगर कोई computer कहा जाता है कब कहा जाता है कि अगर कोई software या फिर जैसे हमारे mobile है हम अपने mobile में अगर हमारा mobile किसी software को support नहीं करता है तो इसका मतलब क्या है वो compatible नहीं है उस software को support करने के लिए तो हम करते हैं या तो mobile को upgrade करो नहीं तो upgraded version वाला mobile तुम को खरीदना होगा तो उसी चीज को computer के छमता को capacity को बढ़ाने के लिए compatibility बढ़ाने के लिए हम क्या करते हैं expansion card का use करते हैं याद रखेगा expansion card का use करते हैं ठीक है आगे देखे network card को निमलिकित में से किस नाम से जाना जाता था तो network card आज से पहले बहुत दिन पहले जब हम लोग का ये wifi वगरा नहीं था तो उस समय क्या होता था एक modem आता था modem में हम लोग SIM डालते थे उसमें internet pack डलवाते थे और उससे internet चलाते थे तो ये network card जो आज है ये modem एक परकार का modem ही है ठीक है एक परकार का modem है आचा उपर में हो गया था ठीक है जो work होता है main function होता है computer को computer network से जोड़ना network card को modem का संसोधित रूप भी कहा जाता है तो याद रखेगा network card को modem कहा जाता है देखे electrical signal electrical signal को audio signal में कौन बदलता है तो आपके computer के अंदर जो audio card होता है वही आपके electrical signal को audio signal में convert करता है ठीक है, electrical signal को audio signal में कौन convert करता है, तो ये आपका audio card करता है, जैसे कि हम आप sound कुछ अंदर से सुन रहे हैं, जैसे कोई BLC media player चलाएं, कोई video चलाएं, तो वो जो signal हम audio के format में sound सुनते हैं, तो वो electrical signal को audio signal में convert करके देता हो, ये कौन करता है, audio card जो लगा हुआ है आपके, अगर audio card सही काम नहीं करेगा, तो आप audio नहीं सुन पाएंगे, video card को और किस नाम से जाना जाता है, तो video card को display card के नाम से भी जाना जाता है, video card को display card बोल लिजे, display adapter card बोल लिजे, adapter card बोल लिजे, तो यह एक परकार का expansion card है, अगर आपको video अच्छी quality पे देखना है, तो आपको क्य अप्डेटेड नहीं है, वीडियो driver updated नहीं है, यह सब कुछ अभी हमने computer software में complete क्या है, computer software के दो वीडियो, part 1, part 2 में cover हुआ है, बहुत छोटे छोटे वीडियो है, आप उसे जरूर देखेगा, बहुत अच्छे से आपको सब कुछ समझ बाएगा, ALU यानि कि arithmetic logic unit, arithmetic logic unit यह क्या काम करता है, तो यह किस चीज़ का परिचालन करता है, क्या करता है, तो arithmetic calculation यह करता है, arithmetic mathematical operation यह करता है, ठीक है, अच्छा देखे, system unit एक container होता है, जो आप desktop में, एक बगल में, बहुत बड़ा सा container box देखते तो वो क्या होता था, system unit होता था, ठीक कहा जा रहा है कि system unit एक ऐसा box है, जिसमे computer system के सरवाधिक महतोपूर्ण port होते हैं, हम external devices को उसी port के थुरू जोड़ते हैं, ठीक है, अब देखे, क्या होता है, आगे, हाँ, arithmetic and logic unit, यानि कि ALU, ALU जो है, arithmetic and logic unit गनना करने, यानि कि calculation करने के लिए जिमेदार है, और इसमें निर निरने का मतलब कि कौन छोटा, कौन बड़ा, यह arithmetic logic operation भी करता है, logical operation भी करता है, यह बराबर comparison भी करवाता है, तो यह arithmetic logic unit का बात हम लोगों ने किया, हम लोगों ने किया, तो क्या हो गया, arithmetic logic unit, calculation के लिए जिमेदार होता है, तो याद रखेगा, calculations के लिए जिमेदार होता है और arithmetic logic unit जो है इसके बारे में सबसे पहले किसने इसके बारे में जो इसका concept किसने कौन लाया था तो 1945 में याद रखेगा arithmetic logic unit का जो concept आया था 1945 में एक scientist थे computer scientist वो कौन थे? जॉन वन नुमेन जीत हुए इन्होंने ही इस मतलब LU के बारे में बात किया था अच्छा हमने देखा कि जॉन वन नुमेन LU के concept को लाया था arithmetic and logical और यही जॉन वन नुमेन जो stored program है ठीक है अभी जो भी program instruction stored रहता है तो stored program का concept भी कौन लाया था? जॉन वन नुमेन ने लाया था याद रखेगा अब आगे देखे CPU और input output जो भी devices हैं उसके बीच signal के movement को कौन control करता है? तो देखे CPU और CPU के अंदर कौन? control unit, arithmetic logic unit और register और आपका यह input device और यह आपका output device तो input और output के बीच जो भी signal का movement होता है इस पर control unit करता है कौन? control unit करता है याद रखेगा CPU के अंदर control unit चलिए आगे देख लेते हैं कि CPU में, CPU के LU में, CPU के LU में क्या होते हैं? CPU के LU में register होते हैं, क्या होते हैं? register to register, register stack, register in memory इसको भी हमने पढ़ा है हुआ है, देखे, LU का पूरा root क्या है? LU arithmetic logic unit, arithmetic logic unit, अच्छा निमन में से कौन सा computer hardware नहीं है, computer hardware नह कुछी हम छू सकते हैं, touch कर सकते हैं, काट सकते हैं, मार सकते हैं, तोड़ सकते हैं, वो hardware है, monitor hardware है, mouse hardware है, ठीक है, speaker hardware है, लेकिन LU arithmetic logic unit क्या है? hardware नहीं है, या CPU के अंदर एक unit होता है, या hardware नहीं है, ठीक है? चलिए, आगे देखते हैं कि सुच्छ में संधारित्र का महतपुर unit है, सुच्छ में संधारित मतलब, एक तरह से microprocessor, जिसो हम लोग देखते हैं, आज जो आप CPU बोल रहे हैं, वो microprocessor जो भी है, तो microprocessor एक महतपुर्ण unit है, उसका महतपुर्ण microprocessor का महतपुर्ण unit क्या क्या है? तो LU, देखे, CPU बोलिए, microprocessor बोलिए, सब कुछ क्या है, वही है, तो CPU का महतपुर्ण unit, LU भी है, LU यानि कि arithmetic logic unit, registers भी है, और control unit भी है, तो सब हो जाएगे, क्या हो जाएगे, सब हो जाएगे, ठीक है, अब आगे देख लेते हैं, कि arithmetic and logic unit, arithmetic and logic unit की बात करें, तो ये क्या करता है, ये करता है आपका गनितिय संक्रिया, यानि कि mathematical operations को ये perform करता है, और comparison operation को, comparison यानि कि कौन बड़ा, कौन छोटा logical operations को भी, गनितिय operation, plus, minus, गुना, भाग, ये सब कुछ करता है, तो ये दो चीज करता है, काम ठीक है, एक और तीन, तो यहां से क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा, अच्छा, निमलिखित में से, एक कौन सा, ए जो memory होता है, उसे क्या करते है, तो वो LU होता है, क्या होता है, LU होता है, LU यानि के arithmetic logic unit, इसके बारे में तो हम लोग बहुत detail में बात भी किये है, computer system के कारियों को कौन नियंतृत करता है, computer system के जो भी उसमें कारी होते है, तो इसको नियंतृत कौन करता है, तो याद रखेग मुख्य तीन भाग तो ALU, Control Unit और RAM RAM का मतलब Random Access Memory जो Primary Memory होता है जो Main Memory होता है वो ठीक है अब देखें सहायक यानि के auxiliary memory अभी हमने देखा कि Primary Memory या फिर Main Memory देखें जो हम लोग का Primary Memory ROM के बारे में हमने पढ़ा है Read Only Memory RAM के बारे में जो पढ़ा है जो कि Manufacturer हमें अपने Motherboard पर करके पहले से इंस्टॉल करके Primary Memory के भेजता है जो हमारे पास रहता है पहले से इंस्टॉल इतना Memory है हमारे पास ठीक है लेकिन अगर आपको अलग से कुछ Data को, कुछ Information को जो भी आपके Files हैं उसको रखना है आपको आजीवन रखना है तो आपको क्या करना होता है उसके लिए कुछ Auxiliary Memory जिसे Secondary Storage Device भी कहा जाता है Secondary Storage भी कहा जाता है Auxiliary Memory भी कहा जाता है आप उसको क्या है वो Secondary Memory तो अभी जो आप लोग Hard Disk यूज करते हैं जो Pain Drive है जो CD आप लोगों ने देखा होगा जो आपने DVD देखा होगा Magnetic Tape, Floppy Disk इन सब के बारे में हमने बात किया है Pain Drive, Flash Drive जो हमने पढ़ा था तो ये सब कुछ क्या है Auxiliary Memory है तो Auxiliary Memory को लोग प्रिया रूप से क्या नाम से जाना जाता है Secondary Storage क्या Secondary Storage Primary Storage जो Main Memory है RAM और ROM और Secondary Storage जो की External Memory है ठीक है ये हम लोगों ने देखा हुआ है चलिए जो Memory CPU के द्वारा सीधे प्रोसेस नहीं किया जा सकता वो क्या है Secondary Memory CPU किसके पास जाता है वो जाता है CPU Primary Memory के पास CPU Direct Secondary Memory के पास नहीं जाता है अगर Secondary Memory से माल लिया कि हमें कोई चीज हमारे Hard Disk में है ठीक है हमारे Hard Disk में कोई Movie वगरा है तो हम उसको Access करने के लिए CPU को जब बोलेंगे तो CPU Direct Access नहीं करेगा Secondary Memory को यानि कि हमारे Hard Disk को Direct Access नहीं करेगा ये क्या कहेगा Primary Memory को ठोक्चा मारेगा क्या रे भया सुनो ना ऐसा-ऐसा हमें कुछ Instructions मिल रहा है तुम अपने पडोसी से पूछो ना Primary Memory को बलेगा तुम अपने पडोसी से पूछो ना तो पडोसी कहेगा ठीक-ठीक-ठीक-ठीक रूको पूछते हैं तो ये क्या है वो तो मेरा गोतिया ही है हाँ भले उसके पास थोड़ा ज्यादा Storage Capacity है लेकिन वो मेरा गोतिया है तो Primary Memory क्या कहेगा Secondary Memory के पास जाएगा Secondary Memory से डाटा को लेगा Primary Memory में लेगा और फिर जाकर के ये CPU से बात करेगा तो इस प्रकार से बात होता है तो CPU डाइरेक्ट प्रोसेस नहीं करता है Secondary Memory को Secondary मेरा यानि के Hard Disk वगेरा को ठीक है Pen Drive को चलिए जो Memory CPU है तो हमने बता ही दिया आपको चलिए निमन में से कौन सा डेटा और प्रोग्राम का उप्योग नहीं करता है डेटा और प्रोग्राम ये सब का उप्योग नहीं करता है लेकिन वर्तमान उप्योग के लिए लंबी अवधी का Storage परदान करता है तो ये कौन है आपका Secondary Memory है कौन सा Secondary Memory है लंबा अवधी के लिए आप चाहे जितना दिन उसमें रख लिजे ठीक है कोई बात नहीं है चलिए डिस्क और टेप ड्राई जो डिस्क होता है Compact डिस्क या फिर डिवेडी जिसमें हम लोग कुछ अपने डेटा को कुछ अपने फाइल्स को इस्टोर करके रखते हैं जैसे आप कोई सॉफ्सिवेर वगेरा अपने सीडी में लेकर के आते हैं उसमें इस्टोर करके रखते हैं कि नहीं पहले मुवी वगेरा होता था एक जिवी का, डिल्ड जिवी का, दो जिवी का तो वो सब इस्टोर करके हम किसमें लेकर के आते हैं जो सीडी देखा होगा अपने मुवी देखा होगा, सौधागर देखा होगा, तो यह सब movie उसमें क्या होता था, उसके memory में store रहता था, तो disk type का जो memory है, वो कैसा memory है, secondary storage device का कैसा, secondary storage, इसके बारे में detail में हमने चर्चा किया हुआ class में, लेकिन यहाँ पर समझेए, disk type का, या फिर tape drive, जो magnetic वगेरा होता था, आपने CD के सट दिखा है न, सौरी, CD के सट डिंग, audio के सट जो के हम लोग डेक वगेरा में यूज करते थे, यह reels वाला, तो वो सब क्या है, magnetic tape है, और उसको जो tape आपने देखा होगा, बहुत लंबा सा कीच, हम लोग उससे खेलते भी थे, तो वो जो tape होता है, magnetic tape, और उसमें क्या परकार है, देखे हम लोग USB, USB port से secondary storage device के को connect करते हैं, चाया हो hard disk को, चाया paint drive हो, किसी को भी secondary storage को USB, तो यह हो जाएगा आपका secondary type का, ठीक है, secondary type का, अब बड़ी मात्रा में, स्थाई data को, बड़ी मात्रा में, पर्मानेंट रूप से हमको data को, अगर store करके रखना है, तो उस USB, ठीक है, इस मिर्ती में आकड़ों, आकड़े मतलब data, data के स्थिति को विशेश रूप से व्यक्त करने का साधन क्या है, तो देखे, जब CPU, CPU के पास कोई instruction पहुचता है, CPU क्या करता है, उसको पता होता है, कि memory में, वो जे वो instruction है, वो memory में कहां पर है, उसका address उसको पता हो तो वो bus system bus होता है, तो ये याद रखेगा कि इस मिर्ती, यानि कि memory में data के एक particular इस्थिति गुब्भी से शुरूप से व्यक्त करने के लिए memory address का यूज होता है, ठीक है, अब आगे देखे, निमलिखित में से कौन सा निर्देश चक्र, निर्देश चक्र को भी हमने इस instruction क्या करता है CPU, फेज करता है, उस instruction को फेज करता है, फेज का मतलब लेना, ठीक है, फेज किया, फेज करने के बाद इस instruction को decode किया जाता है, क्या क्या जाता है, उसको समझा जाता है, इस instruction को decode किया जाता है, और decode करने के बाद इस instruction को read किया जाता है, किसे memory किसे इस instruction को read किया जाता है तो read किया जाता है उसके बाद फिर जाकर read करके उसको उस instruction को execute किया जाता है तो क्या होता है एक instruction cycle में क्या होता है fetch होता है उसको fetch the instruction decode the instruction read the instruction और उसके बाद read करने के बाद execute होता है तो एक पूरा instruction cycle इस परकार से होता है या फिर instruction cycle होता है face, indirect, उसके बाद आपका execute और एक होता है interrupt, यह पूरा cycle होता है instruction cycle का, एक होता है face, indirect, face के बाद indirect, उसके बाद execution और फिर interrupt, तो यह instruction cycle का एक पूरा process होता है, तो इसमें आप देखे कि यहाँ पर कौन कौन सा instruction cycle में सामिल है, या फिर नहीं, face है, जी हाँ है, indirect ह जी हाँ है, एक्जेक्यूट है, हाँ है, लेकिन memory instruction cycle में कोई काम मतलब नहीं करता है, तो यहां से क्या हो जाएगा इसका सही जवाब, इसका सही जवाब हो जाएगा, memory instruction cycle में कोई पालन में सामीर नहीं है, आगे देखें, निमलिकित में से सबसे तेज कौन सा है, अच्छा तेज जो है चाहे CD-ROM की बात करें CD-ROM क्या है? CD-ROM जो आपका primary memory है RAM primary memory है, random access memory आपका cache memory ये भी primary memory ये भी fast होता है लेकिन इससे भी fast होता है आपका register memory जो कि आपके CPU में होता है central processing unit में होता है थोड़े दिरकल ये hold करने का इसके पास capacity होता है और बहुत fast होता है, बहुत जल्दी ये क्या करता है चीजों को अपने से ले करके जाता है और hang day करने देता है, जैसे कि आपका cache के बारे में आपको बताये थे cache memory क्या होता है, ये सब आपको बताया हुआ है ठीक है? तो चलिए cache से ये fast होता है, cache memory से देखें, यहाँ पर बात करते हैं कि जो आपका memory, क्या computer का एक महतपुर्ण छेतर, बताये क्या ऐसा चीज है computer का एक महतपुर्ण छेतर है, जो data के processed, stored या फिर output होने की परतिक्षा करते हुए data को अस्थाई रूप से hold करता है, तो data को hold करने का capacity किसके पास होगा, memory के पास होगा, किसके पास होगा, memory के पास होगा, चलिए, आगे देख लेते हैं, वर्तमान में, वर्तमान में CPU के द्वारा निस्पादित, यानि कि वर्तमान में CPU के द्वारा execute किया गया program और data निमलिखित में से कौन स्टोर करता है तो CPU के द्वारा जो भी एग्जेक्यूट की आवब प्रोग्राम हो या फिर डेटा हो वो प्राइमरी मेमोरी में स्टोर होता है क्योंकि CPU और प्राइमरी मेमोरी का बातचीत होता है ये दोनों दोस्त है लेकिन सेकेंडरी मेमोरी CPU का दोस्त नहीं है हाँ प्राइमरी मेमोरी का गोतिया है सेकेंडरी मेमोरी तो अगर CPU को कोई चीज सेकेंडरी से लेना होता है तो वो किसे बात करता है वो बात करता है प्राइमरी मेमोरी से तो CPU में execute program data इस सबको जो store करता है वो primary memory में store होता है और primary memory दो परकार के होते है RAM और ROM होता है RAM और ROM RAM दो परकार का होता है एक होता है SRAM और एक होता है DRAM SRAM और DRAM मतलब dynamic random access memory और SRAM static random access memory और यह जो roam होता है, यह होता है, read only memory, और यह देखे, roam जो होता है, यह होता है, non-volatile nature का, यानि कि इसमें आप कोई चीज़ अगर feed कर दिये, इसमें कोई instruction, कोई software, कोई program डाल दिया यह तो यह भूलता नहीं है अपने अंदर से, लेकिन RAM में क्या होता है, यह भूल जाता है, फिर आप on की जगा, तो उससे सब कुछ delete हो चुका होगा, तो RAM क्या करता है, सिर्फ आपको एक जगह देता है काम करने के लिए, जैसे कि अभी हम, अभी हम आपसे class से interact हो रहा है, तो यह कहां पर काम हो रहा है, यह RAM पर हो रहा है, कहां पर RAM पर, लेकिन जैसे ही light कट जाए या फिर हम विनाक्टा, यह किये, इसको ऐसे ही recording बंद कर दे, तो यह recording यहां रहेगा ने, अगर save नहीं करेंगे, तो यही चीज़ है, RAM केवल काम करने का जगह देता है हमको, ठीक है, कि आप सही से काम कर लिजिए, और यहां से चलते बनीए है ना, चलिए, यह बात हम स्मार्ट कार्ड जो आप लोग देखते हैं, उसमें जो भी data information होता है, उसके storage के लिए उसमें क्या लगा होता है, जैसे आपका ATM कार्ड है, आपका कोई भी smart card है, आपका metro card है, तो उसमें क्या होता है, एक information आपका उसमें store रहता है, जैसे आपका ATM कार्ड है, आप उसमें ज इस प्रकार के ATM कार्ड में एक छोटा सा पाठ होता है, वो माइक्रोचीप होता है, उसी में सारे के सारे information इस्टोर रहते हैं, ठीक है, मेमोरी पद के लिए मिम्न में कौन सा पर्यूप्ध होता है, मेमोरी के लिए, तो इस्टोरेज होता है, ठीक है, लॉजिक थोड़ी होगा control थोड़ी होगा, प्रोग्राम थोड़ी होगा, अचै चलिए, computer में स्मृति के प्रकार है, computer में memory के प्रकार कौन कौन से है, तो computer में memory के प्रकार, semiconductor memory, देखे, primary memory, जो की ram, roam है, उसको हम semiconductor memory भी कहा जाता है, ठीक है, magnetic memory भी होता है, optical memory, जो optical devices होते हैं, जैसे कि CD है, compact DVD है यह सब optical memory के अंदर आता है तो optical memory लेकिन server memory के परकार नहीं है तो यहां से क्या हो जागा एक दो चार तो option देख लिजेए C वाला है ठीक है आगे देख लेते हैं computer का वह हिस्सा जहां data तथा निर्देश भरा होता है computer का कौन सा इस्सा जहां पर data तथा instructions भरे होते हैं वो memory unit में ही भरे होते हैं सारे के सारे data तथा instruction memory में store करके रखा हुआ होता है अचा जहां computer और programmer और data को store करते हैं उसे क्या कहते हैं तो उसे कहा जाता है आपका storage unit क्या कहा जाता है उसे कहा आजाता है, storage unit, ठीक है, आगे देख लिएते हैं, memory को कितने भागों में बाटा गिया है, memory को दो भागों में बाटा गिया है, कौन सा primary memory और secondary memory, primary memory याने के main memory, primary memory याने के internal memory, secondary memory याने के external memory, ठीक है, याद रखेगा, secondary memory को, जो आपका secondary storage device आगे जो अपने लंबे समय के लिएक data files को save करने के लिए store करने के लिए रखते हैं ठीक है ये सब हम लोग जानते हैं अच्छा instruction यानि कि निर्देश information यानि कि सूचना और परिनाम यानि कि उसको एकत्र उसको store करने के लिए किसका परयूग किया जाता है तो memory unit का memory में रखेंगे ये सारे के सारे चीज़ों को floppy disk किस परकार की memory है तो ये एक बाही memory तथा secondary memory दोनों परकार की memory है ठीक है आगे देखते हैं कि data backup के लिए data backup के लिए किस परकार की memory का उप्योग किया जाता है data को backup बनाने के लिए किस परकार की memory का उप्योग किया जाता है तो secondary memory का अगर आपको कुछ data अपना backup करना है तो secondary memory का करते हैं hard disk में करते हैं ठीक है अब देखिए कहा जा रहा है कि जो किस परकार क्या एक परकार की स्थाई memory है बताइए जो start-up के लिए computer को जिनकी जरूरत होती है और उन सभी instruction को hold करती है जो power बंद करने पर भी erase नहीं होती है तो ये कौन सा memory होता है? Rome में ये किसमे? Rome में जैसे कि computer आपका बंद हो गया ठीक है? आप computer बंद जैसे ही हो गया आप computer को own करते हैं जैसे ही own करते हैं तो आपका सारा का सारा data save रहता है आपके जो date हैं, आपके जो time हैं या फिर आपने जो save करके रखा है सब कुछ सारा कुछ ये इसमें रहता है या फिर जो आपका computer को पहले से निर्देश दिया रहता है वो सब कुछ जो कि वहां से erase नहीं होता है वो कहां पर save रहता है? वो Roam में होता है read only memory में होता है जैसे कि washing machine वगेरा में भी washing machine चाहे microwave हो गया electric oven हो गया ये submit भी room में उसमें कुछ manufacturer के द्वारा कुछ instructions को feed करके डाल दिया जाता है उसके room में ठीक है और एक cheap होता है उसमें डाल दिया जाता है और वो ही काम करता है कभी नहीं भूलता तो रोम में रहता है यानि कि non-volatile memory में जो उड़ने वाला memory नहीं होता है इसके room room में बसा होता है एक बार जैसे उसमें आप कुछ बात कह दिये अच्छा computer का room क्या है तो computer का room जो है तो जो computer का room क्या LU का भाग है arithmetic logic unit का नहीं ये क्या बोलते हैं इसका CPU का भाग नहीं है computer software का भाग है room software का भाग है ही नहीं ठीके अच्छा operating system का भाग है नहीं computer hardware का एक परकार है ठीके computer hardware का एक परकार है ये primary memory ठीके जैसे motherboard पर ये लगा हुआ होता है ठीके room तो याद रखेगा computer hardware का भाग है अच्छा read रोम का पुरा नाम पुरा रूप read only memory क्या read only memory रोम के सभी रूपों को और क्या कहते है रोम के सभी रूपों को और उसको firmware भी कहा जाता है अब ये firmware क्या होता है इसको मैंने computer software में आपको बताया हुआ है बहुत अच्छे से firmware यानि कि पक्का वाला जो कभी भूलता नहीं है जैसे कोई भी hard disk आपका कोई भी hardware है keyboard है या फिर आपका किसी भी type का hardware आपका camera है webcam है या फिर आपका washing machine है आपका TV है ये सारे के सारे hardware अपना काम को भूलता क्यों नहीं है भई क्यों नहीं भूलता है जितना दिर हमको instruction दिया जाता है तो ये सारे की सारे चीजों को हम भूलते क्यों नहीं तो hardware जितने भी hardware होते हैं उन hardware में manufacturer की द्वारा एक instructions feed कर दिया जाता है embed कर दिया जाता है जिसे firmware का नाम दिया जाता है एक परकार का software है लेकिन जो की भूलता नहीं hardware के अंबर embed कर दिया जाता है तो रोम को एक परकार से firmware भी कहा जा सकता है ठीक है अब देखिए यहाँ पर कह रहा है कि odd event out तो भी सम कचायन किजिए देखिए floppy disk secondary storage type का memory है DVD secondary storage है storage type का memory hard disk secondary storage type का लेकिन रोम जो है यह read only memory primary है तो यही हो जाएगा आपका यहाँ पर event odd primary storage unit निमलिखित में से कौन से रूप को संकेतित करती है primary storage तो देखिए दोनों primary storage दोनों होता है internal storage बोल लिजए या फिर primary memory बोल लिजए जो बोल लिजए अच्छा EP ROM क्या होता है देखिए ROM क्या होता है आप उसको double E ROM बोलिए EP ROM बोलिए EE ROM बोलिए तो E ROM बोलिए तो यह सब होता है EP ROM क्या होगा erisible, programmable, read only memory अब क्या होता था कि ROM के अंदर जो चीज़ हम डाल दिये वो भूलता नहीं था लेकिन अब धीरे-धीरे लोग जो है कभी-कभी कुछ instruction को हमें change करना होता है या फिर कभी अचानक से उसको upgrade करना होता है तो कैसे एक बार जो हमारे पास ROM आ गया तो अपग्रेड अगर नहीं होगा उसको भूलेगा नहीं उसको लिखा नहीं जा सकता केबल एक बार read कर दिया एक बार उसमें जो चीज़ डाल दिया अब उसमें हम लोग write नहीं कर सकते केबल उससे आप चीज़ों को ले सकते हैं तो उस टाइप से क्या होने लगा दिक्कत होने लगा तो धीरे धीरे change हुआ time और roam में भी हम लोग क्या कर सकते हैं change कर सकते हैं उसके data को erase कर सकते हैं बहुत सारे उसके लिए methods हैं और उसके data को erase करके हम फिर से उसमें कुछ चीज़ों को instructions को feed कर सकते हैं तो उसी के अलग-लग प्रकार हैं अब देखे कहा जा रहा है अनन्त प्रकृति की यानि कि infinite nature का memory से युक्त अबं computation की समस्याओं के bislation में परयूक्त होने वाले सैध्यांतिक computer को Turing machine कहा जाता है याद रहेगा Turing machine क्या है एक प्रकार का mathematical model है जो कि infinite length वाली एक टेप होती है और इसमें अनन्त प्रकृति यानि कि infinite nature का स्मिर्थी से यल्लैस होता है computation की समस्याओं के bislation में परयूक्त होने वाले इस सैध्धान्तिक computer को कहा जाता है Turing machine याद रखेगा अच्छा E.P.Rome के बारे में यानि कि इंस्ट्रक्शन को अपग्रेड करना है कुछ और डालना है तो वो erase आप कर सकते है बहुत सारे उसके लिए methods है लेकिन ये non-volatile memory है sequential access memory भी है लेकिन ये random access memory नहीं है ठीक है random access memory क्या होता है volatile nature का होता है इसमें power up करने के बाद इसके सारे के सारे इसका दिमाग पुड़ जाता है भूल जाता है ये सब कुछ रोम किस परकार की memory है तो रोम आपका non-volatile type के memory है यानि कि गैर परिवर्फन सी memory है रोम का पूरा नाम read-only memory रोम का पूरा नाम read-only memory अब देखे इसके इसके द्वारा मिठाया जाता है माल लिजे कि आपके रोम को आपके रोम को upgrade करना है उसमें कुछ आपको instructions feed करना है तो आपको पहले के data को erase करना होगा कुछ या फिर उसमें आपको कुछ leakना है उसमें कुछ write करना है उसमें कुछ program insert करवाना है तो आप उसके data को कैसे erase करेंगे तो उसमें ultraviolet ray के द्वारा हमको क्या करना होता है उसके data को erase किया जाता है थोड़ा सा यह scientific है हम लोग नहीं कर सकते वो उसके लिए एक skill की जरूरत है ठीक है चलिए आगे दिखते हैं कहा जा रहा है कि primary memory का access time primary memory का access time secondary memory के access time से ज़ादा होता है बिल्कूल गलत देखे primary memory का access time कम होता है देखे primary memory CPU के बगल में होता है अब CPU भाई ज़्यादा बगल में होगा तो उससे access जल्दी यह करेगा न कि से primary memory तो दूर में है और दुसमनी भी है इसको इससे डारेक्ट कम नहीं करता है तो primary memory का access time secondary memory से कम होता है याद रखेगा अच्छा समान संग्रत यानि की समान storage capacity के लिए DRAM SRAM की तुलना में सस्ती होती है तो DRAM यानि की dynamic random access memory और SRAM यानि की static random access memory अब DRAM और SRAM RAM के ही परकार है उसके भी दो टाइप है DRAM dynamic random access memory और static random access memory देखे RAM क्या करता है जो आपका present में काम चल रहा होता है वो काम करवाता है उसको भी दो परकार से हम देखते हैं एक होता है DRAM एक होता है SRAM SRAM क्या होता है थोड़ा सा upgraded version है DRAM से DRAM पर अगर आप काम करेंगे तो आपको बार-बार refresh करना होगा नहीं तो ये जैसे ये तो ऐसे ही भूलने वाला है अब इसको बार-बार याद दिलाना पड़ता है इधर सुनो तो DRAM को बार-बार refresh करना होता है तब जा करके आप DRAM पर काम कर पाएंगे लेकिन SRAM क्या होता है एक बार आप इस पर काम करना सुरू क किये तो आपको बार-बार refresh करने की जर्रत नहीं है जब तक आप इस पर काम करेंगे तब तक ये चीजों को नहीं भूलेगा तो SRAM इससे फास्ट होता है DRAM से ये आप यहाँ पर इस परकार से समझ तकते हैं लेकिन हाँ सेम स्टोरेज के लिए DRAM और SRAM की तुलना में DRAM जो इस मेमोरी चीप की गती अधिक तेज है तो याद कीजिएगा अभी आपने बात किया कि यहाँ पर कोई निश्चित नहीं है गलत है DRAM और SRAM के तुलना में SRAM ज़्यादा गती सील है ज़्यादा फास्ट है ठीक है अभी आपने बात किया था SRAM ठीक है आप देखते हैं कार से कम access time यहाँ पर अगर बात करें इन चारों option में क्या magnetic bubble memory, magnetic core memory, random access memory इन सब से access time जो है आपका cash memory का कम होता है ठीक है याद रखेगा अब देखें memory और CPU के बीच ठीक है क्या बोलते हैं जो इसके memory और CPU के बीच अस्थाई रूप से high speed holding area का कारी कौन करता है देखें memory और CPU, CPU जो है किसके पास जाएगा भाया, memory के पास जाएगा, अब ये memory के पास जाएगा instruction देते जाओगे, देते जाओगे, तो क्या करेगा, रुक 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 र उठा करके CPU को देने का काम कौन करता है, तो बीच में बीच बचा मेडिगेटर का काम करता है आपका cash memory, जैसे कि आपके थाली में खाना बहुत सारा है, आपने पूरी रख लिया, पुलाओ रख लिया, आपने सब कुछ रख लिया, ये आपका क्या हो गया, memory हो गया, ठीक ह तो हैंग करिएगा की नहीं, खाने में दिक्कत होगा की नहीं, तो cash memory को बार-बार इसलिए साप करना पड़ता है, ये काम करता है, इजली अच्छे से उठा करके, memory से CPU को चीजों को देने का, तो बीच में कौन holding area का का कारी करता है, cash memory करता है, देखे, DRAM का क्या lab है, DRAM का यानि कि dynamic random access memory का, अभी हमने इसके advantage देखी, क्या इसका कोई lab भी है, तो हाँ, इसका ये lab है, कि DRAM में हम चीजों को SRAM से ज़्यादा store करके रख सकते हैं, ठीक है, ये lab है इसका, और देखे, आगे क्या लिखा गया है, कि हाँ, निमलिकित में से किस memory को प्रती सकेंड कई मद से लिए, CPU को तेज गती से, डाटा उपलब्द कौन कराता है, तो CPU को तेज गती से, अभी हमने देखा, main memory से उठा करके, CPU को डेटा देने का काम कौन करता है, कौन करता है, आपका हाथ करता है, तो वो हाथ क्या है, cache memory है, छोटा सा hold करने का काम, instructions को data को hold करके, मुह तक random access memory है, volatile nature का होता है, ठीक है, power off, इसके सारे पुर्जे खतम, अच्छा, यदि user को CPU में ततकाल उपलब्द सूचना की जरूरत है, तो क्या बोलते हैं कि, ततकाल सूचना की जरूरत हो, तो यह कहां store करी जानी चाहिए, तो यह RAM में, देखें, आपको कोई भी चीज, जैसे क आपको कुछ वीडियो देखना है, तो यह कहां पर आएगा भीया, RAM में आएगा, तब वहां से आप देखेंगे, तो RAM में होता है, यहां सब कुछ काम, RAM पर होता है, RAM आपको एक जगह देता है, कि आपको वहां पर काम को करेंगे, चीजों को करेंगे, ठीक है, एक जगह द detail में कर रहे हैं कि आपको और भी बहुत सारे facts मिल जा रहे हैं तो हम लोग इसको यहां से complete कर लिए तो इसके आगे का class हम लोग इसके आगे class अगले class में लेंगे इसके आगे का questions अगले class में लेंगे उसको detail से समझेंगे और computer के playlist में जाकर आप वीडियो पी देख सकते हैं और उससे पहले आप लोगों के लिए आप लोगों से थोड़ा सा एक support है सपोर्ट क्या request है कि आप लोग अगर जैसे सीजेल का form बरे हैं और पेपर को के अंदर language paper में अगर आपने खोठा लिया है तो खोठा का syllabus बहुत बड़ा है इतनी syllabus बड़े syllabus को आप भाश्क तरीके से कैसे इसको आप समिटेंगे कम समय में तो उसके लिए यहाँ पर एक बस बहुत कम गुरुदक्षिना के साथ एक final touch revision है जिसमें आपको topics दिये जाएंगे बस उतना ही किया करना है आपको जितना यहाँ से कहा जाएगा ठीक है जितना आपको कहा जाएगा बस उतना करना है उसके अलावे आपको कुछ भी नहीं करना है बस हमारे उपर सब को छोड़ दिजे आपको जो कहा जाएगा वो समय में अगर आपको अच्छे से 90-95 प्लस करना है तो आपको इसमें जरूर जुड़ना चाहिए और अगर आप खोड़ा लिये हैं या पिर नहीं तो भी आप इसको share किजिए ज्यादा से ज्यादा ताकि हमें कुछ support मिले और हम अच्छे से अच्छे हमारे अंदर कुछ fuel इ अनुबल हमारा टेज रहे तो चलिए मिलते हैं अगले क्लास में जैहिंद जैहिंद